दोस्तों सुवागत आप सबका मेरे YouTube चैनल TechTuition's में और आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ सैटिंग्स बताऊंगा आपके कम्पूटर या लैप्टॉप के लिए जिससे कि आप अपने माइक्रोफोन के ओडियो को डिरेक्टली सुन सकते हैं स्पीकर से तो ये question बार-बार पुछा जाता है ये बहुत ही simple settings है लेकिन फिर वी comment section में बार-बार ये पुछा जा रहा है कि हम microphone के audio को directly speaker से किस तरह से सुन सकते हैं तो इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ और ये settings आप अपने laptop पे या computer पे दोनों पे ही कर सकते हैं आप laptop में करेंगे तो आप उसका inbuilt microphone और speaker यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास computer है तो उसके लिए अगर आपके पास external microphone और speaker है तो आप ही नहीं यूज़ कर सकते हैं अगर आपको इन settings के बारे में पता है तो आप इस video को skip कर सकते हैं यह बहुत ही simple से setting है और यह मैं वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए बना रहा हूं जिने इसके बारे में नहीं पता तो अगर आपको पता है आप इस video को skip कर दीजिए चैनल पे और भी बहुत सारी videos है आप उन्हें देख सकते हैं और अगर आपको नहीं पता तो आप इस video को देखते रही है तो जगधा टाइम ना लेते हुए मैं आपको computer screen पे दिखाता हूँ इन settings के बारे में तो चलिए move करते है computer screen में तो दोस्तों आप यहाँ पर जल्दी से settings देख लीजिए यह बहुत ही simple है आपको simply control panel में जाना है आपकी window के उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर यह option होती है sound की इस पर आप double click कीजिए जैसे आप sound पे double click करते हैं तो यह नई window open होगी इसमें आपको उपर की तरफ कुछ tabs दे जाते हैं जिसमें पहली tab होती है playback की यह आपके speakers के related है तो इस पर आपको कुछ भी नहीं करना second tab होती है recordings की तो आप second tab पे जाएंगे उसके बाद आपको आपके microphones की list दिखाई देगी जितने भी आपके microphones connected है आपके laptop में या computer में उसके बाद जो आपका by default microphone है आप simply उस पर फिर से double click कीजिए जैसे आप double click करेंगे उसके बाद फिर से आपको यह नई window उपन होगी इसमें आपको यहाँ पर देखिए उपर की तरफ second time मिलती है listen की अब यह second time में जाएंगे उसके बाद देखिए चोटी सी option होती है यहाँ पर यह होती है listen to this device आपको simply इस पर click कर देना है जैसे ही मैं इस पर click करेंगे तो मेरी जो microphone की audio है वो speaker से आएगी मैं आपको करके दिखाता हूँ उसके बाद आप यहाँ पर simply से apply कर दीजिए तो देखिए जैसे ही मैंने इसे apply किया तो भी जो audio है वो मेरे speaker से आ रही है directly जो भी मैं microphone में बोल रहा हूँ तो मुझे वीडियो record करने में थोड़ी से मुश्किल हो और यह इसलिए मैं speakers की volume को बंद कर देता हूँ तो आपने देख लिया होगा दोस्तों यह simple सी setting है इस पर click करते ही आपके अपने microphone की audio को आप speaker से सुन सकते हैं फिर से देख लीजे control panel में sound sound के बाद इस पर double click कीजिए यह window open होगी तो इसमें second tab है recordings की recordings में आपको microphone पर double click करना है उसके बाद फिर से second tab है listen की और यहाँ पर यह छोटी सी option होती है listen to this device आपको इसे click कर देना है तो यह simple सी setting है दोस्तों उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ नया पता लगा होगा कुछ सीखने को मिला होगा और अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोस है आप उने भी देख सकते हैं मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर